जै मातारानी की स्वागत है दोस्तों आपका महायोग टीवी चैनल में अगर आप अपनी जिंदगी में सफल होना चाहते हैं और एक समझदार व्यक्ति बनना चाहते हैं तो इस चैनल को प्लीज सब्सक्राइब करें जिससे आपको भगवान से जुड़ी हुई सभी बातों का ग्यान कराया जाएगा तू इस वीडियो में हम बात करेंगे आज हमारी वीडियो का बहुत ही प्यारविशय है अगर आप एक महिला है और लंबे बाल रखने के शौकीन है तो जरा ये बताईए कि जब भी आप अपने बाल बनाती है तो आपके जो बाल तूटते हैं आखि आप भी ये गलती करती हैं तो हो जाएए सावधान क्योंकि इसे आप अपने जीवन में कई तरह की परेशानियों से गिर सकती है तो कहीं आप भी तो हमेशा शारीरिक तोर पर बीमार नहीं रहती है कहीं आपके ऊपर किसी ने तंत्रमंत्र तो नहीं कराया हुआ है और नका पुझ्य पंडित प्रदीब जी मिश्रा जी का कहना है कि जो भी महिलाएं अपने टूटे हुए बालों को यहां वहां ऐसे ही फेंक देती हैं। आप जानने के लिए वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा दोस्तों। महायुद्ध टीवी चैनल मात्र एक चैनल नहीं है बलकि आप सब हमारे परिवार के एक हिस्से हैं। इसलिए आपको जो जानकारी में बताऊंगा वह सही ही बताऊंगा। आप इसलिए आप हमारे च शास्त्र नाम के एक जो पुस्तक है उसमें महिलाओं के बारे में कई तरह की बातें बताई जाती है जिन में महिलाओं के चाल चलन से लेकर उनके सिंगर तक हर एक जरूरी जानकारी लिखी गई है। समुद्र शास्त्र में कहा जाता है कि महिलाओं को माता लक्ष्मी का शेश कृपा बनी रहती है और ऐसी महिलाएं अपने जीवन में कई प्रकार के तरक्की कर सकती है। लेकिन गुरु जी का यह भी कहना है कि अक्सर महिलाएं अपने बालों के संबंधित कई ऐसी गलतियां कर देती हैं जिनका खाम्याजा उन्हें भुगतना होता है। जैसे कि अक्सर महिलाओं को यह नहीं पता होता है कि किस दिन उन्हें अपने बालों को धोने चाहिए और साथ में ही महिलाएं यह भी भूल जाती हैं कि उन्हें अपने सिर के बालों को कब कटवाने चाहिए और कब नहीं कटवाने चाहिए और सर के बालों से संबंधित जो भ खास नियम कायदे कानून होते हैं, उनके बारे में भी महिलाएं लापरवाही बरती है। इसी के साथ महीने में कुछ ऐसे खास दिन बताये जाते हैं, जैसे अमावस्या, पूर्णिमा, एकादशी, जिस दिन महिलाओं को बाल, धोना या कटवाना वर्जित है, होता है। रहना है कि सोमवार वाले दिन सुहागिन स्त्रियों को बाल धोने और कटवाने से बचना चाहिए, क्योंकि इससे उनके पति के तरक्की में रुकावट आती है। वही मंगलवार वाले दिन जो भी सुहागिन महिलाएं अपने बाल धोती हैं, ऐसे में उनके कुंडली में मंगल ग्रह कमजोर होता है, उन्हें तरह के संबंधित परेशानियां होती हैं, साथ ही उनके जीवन में नकारात्मक्ता का प्रभाव ही बढ़ने लगता है। मंगलवार वाले दिन महिलाओं को बाल कटवाने से और अपने तूटे हुए बालों को यहाँ वहाँ फेकने से भी बचना चाहिए। को बाल धोना, आपके धन संपदा, समरिध्धि और व्यापार में बढ़ोतरी के लिए काफी फायदे मंद हो सकता है। वहीं अगर गुरुवार वाले दिन महिलाओं का बाल धोना और बाल कटवन दोनों ही बहुत अशुभ माना जाता है कहां जाता है कि इससे न केवल घर में दरिद्रता पैर पसार लेती है बलकि आर्थिक तंगी होने लगती है। और आपका गुरु ग्रह जो कि आपकी अमीरी और आपका वैभव के लिए जाना जाता है ये ग्रह कमजोर हो जाता है जिसकी वजह से आप भले ही राजा ही क्यों ना हूँ आपको रंग का बनते देर नहीं लगती। इसी के साथ शुक्रवार का दिन महिलाओं के बाल धोने और कटवाने के लिए बेहद शुभ माना जाता है। ये माता लक्ष्मी का ही दिन है। ऐसे तो माता लक्ष्मी के दिन में महिलाओं को बाल कटवाने नहीं चाहिए। लेकिन अगर आप बाल कटवाते हैं तो आप ध प्रक्ष्मी की कृपा मिलती है, संपदा वैभव, एश्वर्य सुख संपत्ती में बढ़ोतरी होती है। साथ ही शनिवार और रविवार वाले दिन भी महिलाओं को अपने बाल धोने से बचना चाहिए। क्योंकि आपकी कुंडली में शनिराहु केतु कमजोर हो बनता है, जिसे आपके जीवन में शारीरिक मानसिक और आर्थिक कई तरह की परेशानियां आ सकती हैं। इसके अलावा कई और दिन होते हैं। बढ़ोतरी होती है। लेकिन अगर आप अपने बाल कटवाते हैं तो ध्यान रखें कि आप अपने बालों को यहां वहां न पेंगे। किसी के पैरों में ना आने दें और ना ही आपके बालों को। ऐसे ही खुले में छोड़े। इसी के साथ महिलाएं अपने दैनिक जीवन में जब रोजाना बालों में कंगी करते हैं तो भी उनके कई सारे बाल तूट जाते हैं। और अक्सर महिलाएं उन बालों को ऐसे ही कच्रे में फेंग देते हैं या फिर यूँ ही सडक पर फेंग देते हैं। महिलाओं को यह जानना जरूरी है कि महिलाओं के बालों से तंत्र शास्त्र किया जाता है। और जो महिलाएं अपने बालों को यहां वहां पर फेंक देती है, और अगर उनके बाल किसी तांत्रिक के या फिर किसी नकारात्मक शक्ति के हाथ लग जाते हैं, तो ऐसे में बालों का गलत प्रयोग किया जा सकता है, बालों के जर्ये को भी बुरी शक्ती या उपरी अलग- चास्त्र में शक्तियों को सिध्ध करने के लिए भी महिलाओं के बालों का इस्तेमाल करते हैं। तो परम पूझ्य पंडित प्रदीप जी मिश्रा जी का कहना है कि अगर आप अपने बाल बनाते हैं और आपके बाल जड़ते हैं तूट जाते हैं और बाल कटवाते समय आपके जो कटे हुए बाल होते हैं महिलाओं को कोशिश करनी चाहिए कि आप उन बालों को इकठा करके क ऐसा करने से कोई भी तांत्रिक या फिर बुरी शक्ति आपके बालों का इस्तेमाल नहीं कर सकते तो दोस्तों उम्मीद करते हैं दोस्तों अब तक आपने महायोग टीवी चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो जरूर कर ले कि गुरू जी की बताई हुई बातें आप अपने जीवन में जरूर अपनाएंगे और अगली बार आप अपने बालों को यहां वहां फेंकने से पहले कई बार जरूर सोचेंगे गुरू जी का बताया हुआ यह उपाय अपना कर आप अपने जीवन में आने वाली परेशानियों से छुटकारा पाने की कोशिश जरूर उम्मीद करते हैं कि गुरु जी की बताई हुई बातें और चेतावनी आपको जरूर पसंद आई होगी अगर दोस्तों आपको यह वीडियो कैसा लगा हमें जरूर बताएं और साथ ही सच्ची श्रद्धा से कमेंट में जरूर लिखें हर हर महादेव राधे राधे देवों के देव महादेव सदैव आप पर अपनी कृपा बनाए रखें इस वीडियो को लाइक करें अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और हमें सब्सक्राइब करना ना भूले और हाँ इस वीडियो से कोई भी सवाल हो तो हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं धन्यवाद अगर आपको भगवान से जुड़े बातें और जानना है तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें फिर आप इस चैनल पर भी जाकर देख सकते हैं बहुत सी वीडियो हमने बनाई है और जिन पर आपको बहुत अच्छी अच्छी ग्यान की बातें पता लग जाएंगे तो एक बार हमारे चैनल पर भी आप जरूर देखें और आपको अगर हमसे कुछ पूछना है तो आप हमें कमेंट करके पूछ सकते हो मिलते हैं किसी नई वीडियो में